तो दोस्तों, पिछले वीडियो में मैं आप लोगों को बताया था कि किस तरीके से चाइना के द्वारा भारत के खिलाफ परमाणु हथियारों के डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है। और दोस्तों, अब खबर यह है कि भारत भी चाइना को चाइना के ही भाषा में जवाब देने को लेकर काम शुरू कर दिया है और भारत के द्वारा भी चाइना के इन हरकतों को काउंटर करने के लिए लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नजदीक परमाणु हथियारों का डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है। अब दोस्तों, ये एक बहुत ही खतरनाक सिचुएशन है जो किसी भी वक्त एक परमाणु लड़ाई में बदल सकता है, लेकिन भारत की तरफ से ये जो कदम उठाया गया है ये अति आवश्यक था, नहीं तो चाइना जैसा देश किसी भी वक्त कोई भी हरकत कर सकता है। अब दोस्तों, ये जो डिप्लॉयमेंट का खबर है या फिर कहे तो डिप्लॉयमेंट का घटना है, इसे अगर बारीकी से देखा जाए तो कुछ दिन पहले ही मतलब 11 मई के दिन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के जो प्रेस विंग है मतलब डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक रिलेशन के तरफ से अपने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट में बताया गया कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ मतलब सीडीएस जनरल अनिल चौहान के द्वारा 2021-22 के दरमियान स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के द्वारा एग्जाम्पलरी परफॉर्मेंस के लिए न्यू दिल्ली में आयोजित एक कॉन्फ्रेंस में सीडीएस का प्रशस्ति पत्र अवार्ड दिया गया। सीडीएस जनरल अनिल चौहान के द्वारा स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के अलावा दो अन्य tri service unit establishment to para special forces को और college of defence management Secunderabad को भी ये अवार्ड दिया गया। अब दोस्तों, ये जो अवार्ड है इसे साल 2019 में क्रिएट किया गया था ताकि ज्वाइंट कमांड के जो मैकेनिज्म है उसे और बेहतरीन ढंग से आगे बढ़ाया जा सके और इंटर सर्विस के जो मैनेजमेंट है उसे और बेहतरीन ढंग से आगे बढ़ाया जा सके। पर दोस्तों, ये अवार्ड जो प्रदान किया गया उसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड को भी अवार्ड मिला। स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड असल में एक ऐसा कमांड है जिसे साल 2003 में क्रिएट किया गया था और दोस्तों इसमें Indian army, Indian air force और इंडियन नेवी के अधिकारी रहते हैं और यही कमांड भारत के परमाणु हथियारों के देखरेख और परमाणु हथियारों को लेके काम करता है। अब दोस्तों, अगर देखा जाए तो स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड को मिलाया जाए तो भारत के पास अब फिलहाल टोटल दो ट्राई सर्विस यूनिट है, जिनमें एक तो अंडमान निकोबार में है जबकि दूसरा है स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड जिसमें कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों का ही भागीदारी रहता है और इसका जो कमांड इन चीफ होते हैं वो थ्री स्टार एक जनरल रैंक के ऑफिसर होते हैं और ये रोटेशन बेस पे इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स से चुना जाता है। अब दोस्तों, यहाँ पे स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड को अगर अवार्ड दिया गया है तो ऑब्वियसली इस दरमियान स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड की तरफ से कुछ ना कुछ महत्वपूर्ण ऐसे काम को अंजाम दिया गया जिसके कारण यह अवार्ड मिला है। दोस्तों, ये जो स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड है ये असल में भारत के न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के अंदर आता है जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा फिलहाल हेड किया जा रहा है और इसमें जो मेंबर्स है उनमें तीनों सर्विसेज के चीफ के अलावा डिफेंस मिनिस्टर और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर भी होते हैं। काफी कम लोगों को पता है कि स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है और कहाँ से इसके ऑफिस काम करता है। हालांकि इसके जो इनसाइट है मतलब इसके जो सिंबल है उसके बारे में भी काफी कम लोगों को पता है और ये ज्यादातर दिखता भी नहीं है। अब दोस्तों, यूरेशियन टाइम्स के रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि कुछ दिन पहले जब यूरेशियन टाइम्स के एक ऑथर के द्वारा अरुणाचल प्रदेश का विजिट किया गया था और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के काफी नजदीक विजिट किया गया था, तब उन्हें स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के इनसाइट देखने को मिला था और इसे लेकर नतीजा लगाया जा रहा है कि शायद भारत की तरफ से बॉर्डर के नजदीक अरुणाचल प्रदेश में मतलब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नजदीक स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के नेतृत्व में परमाणु हथियारों का डिप्लॉयमेंट किया गया होगा। अब दोस्तों, इसे लेकर संपूर्ण कंफर्मेशन तो नहीं आ रहा है और केवल मात्र यूरेशियन टाइम्स के ही एक रिपोर्ट के बेस पे है। दोस्तों, स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के इनसाइट को अगर देखा जाए तो ये तीनों बेड़े के मतलब आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के सिंबल को मिला के है आर्मी के सिंबल से दो क्रॉस वार्ड को लिया गया है, जबकि इस स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के सिंबल में जो ईगल है वो इंडियन एयरफोर्स को रिप्रेजेंट करता है और एंकर इंडियन नेवी को रिप्रेजेंट करता है। और इसके नीचे संस्कृत में लिखा हुआ है इसका मोटो। अब दोस्तों, पक्का रूप में तो ये नहीं कहा जा सकता है कि एग्जैक्टली भारत की तरफ़ से कितना और कहाँ पे और किस तरीके के हथियारों का डिप्लॉयमेंट किया गया है, क्योंकि भारत कभी भी अपने परमाणु हथियारों के जानकारी पब्लिक नहीं किया है। पर सिपरी मतलब Stockholm International Peace Research Institute के साल 2021 के रिपोर्ट के मुताबिक भारत के पास करीबन 156 परमाणु हथियार है, जबकि चाइना के पास 350 और पाकिस्तान के पास 165 ऐसे हथियार है। अब दोस्तों, रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि 2021-22 के दरमियान स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड की तरफ़ से कुछ ऐसे काम किया गया है जिसके कारण सीडीएस के तरफ़ से ये अवार्ड दिया गया। और इन सभी चीज़ों को एकत्रित रूप में जोड़ के देखा जा रहा है कि शायद भारत की तरफ़ से उसी दरमियान स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के नेतृत्व में भारत के द्वारा ये हथियारों का डिप्लॉयमेंट किया गया होगा। तो साल 2021-22 को अगर देखा जाए तो गलवान घाटी के बाद ये ऐसा साल था जब भारत और चाइना के बीच में टेंशन काफ़ी अधिक था। एक तरफ़ चाइना की तरफ़ से लगातार भारत को डिसएंगेजमेंट को लेके झूठा दिलासा दिया जा रहा था, जबकि दूसरी तरफ़ चाइना के द्वारा लगातार भारत के बॉर्डर के नज़दीक जमावड़ा बढ़ाया जा रहा था और एक तरीके से वॉर जैसे सिचुएशन क्रिएट किया जा रहा था। अब दोस्तों, इसे देखते हुए ही शायद चाइना को जवाब देने के लिए भारत की तरफ़ से यह डिप्लॉयमेंट किया गया होगा, लेकिन दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो उसी दरमियान चाइना की तरफ़ से भारत के साथ लगे हुए बॉर्डर के नज़दीक अपने परमाणु हथियारों को दाग सकने वाले बॉम्बरों को भी लाया गया था। इवन कुछ रिपोर्ट में दावा यह भी किया जाता है कि तब इन बॉम्बरों में परमाणु हथियार भी लादा हुआ था। हालाँकि कभी ये दावे को लेकर कोई तथ्य नहीं दिया जा सका, लेकिन बॉम्बर को लाने का सिंपल मतलब यह है कि चाइना भारत को असल में अपने परमाणु हथियारों को लेकर ही डराना चाहता है। दोस्तों, उस दरमियान दोनों देशों की तरफ़ से करीब करीब पचास हज़ार के आसपास सैनिकों को बॉर्डर के नज़दीक Deploy कर दिया गया था। और खाली सैनिक नहीं, बल्कि रिपोर्ट के मुताबिक तब लगभग सभी तरीके के हथियारों का डिप्लॉयमेंट बॉर्डर के नज़दीक हो गया था, जिनमें मिसाइल से शुरू करके एयर डिफेंस, टैंक से शुरू करके आर्टिलरी और एयरक्राफ्ट से शुरू करके सर्वेलेंस के इक्विपमेंट तक शामिल है। और दोस्तों, चाइना जितना भी डिप्लॉयमेंट उस दरमियान कर रहा था, भारत की तरफ़ से तुरंत ही चाइना का जवाब देने के लिए उसका मिरर डिप्लॉयमेंट मतलब समान रूप में समान हथियारों को अपने तरफ़ Deploy किया जा रहा था। और दोस्तों, अगर चाइना की तरफ़ से बॉर्डर के नज़दीक अपने परमाणु हथियारों को दाग सकने वाले मिसाइल या एयरक्राफ्ट को लाया गया होगा तो ऑब्वियसली भारत की तरफ़ से भी उसका जवाब दिया गया होगा और शायद इसी वजह से भारत की तरफ़ से स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड का इस्तेमाल किया गया होगा। दोस्तों, भारत के अगर परमाणु हथियारों को दाग सकने वाले हथियारों को देखा जाए तो यहाँ पे अग्नि सीरीज़ के मिसाइल है। भारत के पास अग्नि सीरीज़ में टोटल पाँच मिसाइल है, जिनमें अग्नि फाइव एक इंटरकॉन्टिनेंटल रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसे लेकर अब तक दावा किया जाता था कि यह साढ़े पाँच हज़ार किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकता है, लेकिन चाइना मानता है कि यह मिसाइल करीबन आठ हज़ार किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सकता है। और दोस्तों, हाल ही में अग्नि फाइव मिसाइल का एक परीक्षण करके भारत की तरफ़ से भी यह साबित किया गया कि यह करीब करीब सात हज़ार किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सकता है। जबकि दूसरे हथियारों के डिलीवरी प्लेटफॉर्म के रूप में भारत के पास राफेल और मिराज 2000 जैसे एयरक्राफ्ट है जो परमाणु हथियारों से लैस हो सकता है। हालाँकि इसके अलावा दावा यह भी किया जाता है कि जैगुआर और सुखोई थर्टी एम भी परमाणु हथियारों से लैस हो सकता है और भारत के जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसमें भी परमाणु हथियारों को लगाया जा सकता है। इंडियन नेवी के बेड़े को अगर देखा जाए तो नेवी के पास अरिहंत क्लास के सबमरीन है जो कि के फिफ्टीन सागरिका और के फोर बैलिस्टिक मिसाइलों से लैस हो सकता है। और दोस्तों के फिफ्टीन सागरिका जहाँ पे साढ़े सात सौ किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सकता है तो वहीं पे के फोर सागरिका करीबन साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे भारत के लिए सबसे मुश्किल बात यह है, भारत के जो नो फ़र्स्ट यूज़ पॉलिसी है वो दुश्मन को एडवांटेज देता है और भारत कभी भी परमाणु हथियारों से पहले हमला नहीं करेगा बोल के दुश्मन हर समय चाहेगा कि पहला वार करके भारत के परमाणु हथियारों को पहले झटके में ही नष्ट कर दिया जाए। पर भारत जब से परमाणु शक्ति संपूर्ण सबमरीनों का डेवलपमेंट किया है, तब से दुश्मन का ये प्लान भी धराशायी हो चुका है और अब भारत के परमाणु हथियार समुद्र के नीचे कहाँ पे तैनात है किसी को भी नहीं पता। ऊपर से दोस्तों भारत के जो राफेल जैसे फाइटर एयरक्राफ्ट है, वो भी इतने कैपेबल एयरक्राफ्ट है कि हथियारों को लेकर अगर उड़ान भरता है तो दुश्मन के लिए उसके बारे में भी जानकारी हासिल करना लगभग नामुमकिन है। और दोस्तों भारत की तरफ़ से अगर बॉर्डर के नज़दीक परमाणु हथियारों को Deploy किया गया होगा तो ये भारत की तरफ़ से उठाया गया अब तक के सबसे बड़ा और सबसे बेहतरीन कदम होगा, क्योंकि चाइना और पाकिस्तान जैसे देशों को सही तरीके से जवाब देने के लिए भारत को ऐसा ही कदम उठाना चाहिए, क्योंकि ये जो दो देश है ये लगातार भारत के सभ्यता को या फिर कहे तो गुड बिहेवियर को भारत का कमज़ोरी के रूप में देख रहा था और अब तक भारत की तरफ़ से जो परमाणु हथियारों को लेकर कभी बयान नहीं दिया जाता था या कभी Deploy करने का खबर नहीं दिया जाता, इसे भारत के कमज़ोरी के रूप में देखा जा रहा था। पर दोस्तों शायद अब भारत अपने नो फ़र्स्ट यूज़ पॉलिसी को भी ड्रॉप कर सकता है और इसका भी इशारा कई बार दिया गया है। और अगर दोस्तों ऐसा होता है तो इन दोनों देशों के लिए एक बहुत बड़ा जवाब होगा कि ये दोनों देश कभी ये ना सोचे कि भारत के ऊपर परमाणु हमला करने का प्लान इन लोगों का सफल हो पाएगा। अब दोस्तों भारत अगर नो फ़र्स्ट यूज़ पॉलिसी को ड्रॉप करता है तो सिंपली ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा बेनिफिशियरी होगा, क्योंकि इसके बाद ये दोनों देश ना कोई मंसूबा बना पाएगा और ना ही कभी धमकी दे पाएगा। क्योंकि अगर भारत को लगेगा कि भारत के ऊपर परमाणु हमला हो सकता है या परमाणु हमला करने का तैयारी किया जा रहा है तो Bharat no first use policy drop करने के कारण उसके ऊपर भी कार्रवाई कर सकता है और वो भी परमाणु हथियारों से।